नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। पश्चिम बंगाल के TMC विधायक जीवन कृष्णा साहा के घर पर शुक्रवार को सीबीआई ने छापा मारा तो उन्होंने अपने दो मोबाइल पास के तालाब में फेंक दिए। अब सीबीआई दोनों फोन को ढूँढने में लगी हुई है। इसके लिए वो पंप लगाकर तालाब का पानी निकलवा रही है। दरअसल सीबीआई ने करोड़ों रुपए के शिक्षक भर्ती मामले में TMC विधायक के मुर्शिदाबाद स्थित घर पर शुक्रवार दोपहर एक बजे छापा मारा था। इस दौरान विधायक वॉशरूम जाने का बहाना करके उठे और घर के बाहर भाग गए। सीबीआई अधिकारी उन्हें पकड़ते इससे पहले उन्होंने अपने फोन घर के पास वाले तालाब में फेंक दिए। सीबीआई ने कल से ही तालाब में फोन ढूँढने शुरू कर दिए थे। इस दौरान फोन तो नहीं मिले, लेकिन छह बैग मिल गए हैं। इसके बाद सीबीआई ने तालाब से पानी बाहर निकालने का फैसला लिया और इसके लिए एक पंप भी लगा दिया। शनिवार सुबह तालाब का पानी निकलने के लिए दो और पंप लगाए, लेकिन एजेंसी को अब तक फोन नहीं मिल सके हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इन दोनों फोन का वापस मिलना सीबीआई के लिए जरूरी है, क्योंकि इनमें घोटाले से जुड़े अहम सबूत मिल सकते हैं। छापे में सीबीआई ने कई आपत्तिजनक डॉक्यूमेंट जब्त किए हैं। इनमें अलग-अलग स्तर की कई लिखित परीक्षाओं के एडमिट कार्ड शामिल हैं। सूत्रों के मुताबिक एक डायरी भी मिली है, जिसमें घोटाले के दौरान इकट्ठे किए गए रुपयों का जिक्र हो सकता है। सीबीआई को TMC से निकाले जा चुके युवा नेता कुंतल घोष से पूछताछ में कौशिक घोष नाम के एजेंट के बारे में पता चला था। कौशिक मुर्शिदाबाद जिले में ऐसे लोगों को ढूंढता था जो सरकारी टीचर बनने के एवज में भारी रिश्वत दे सके। सीबीआई को कौशिक से पता चला कि इस मामले में जीवन साहा भी शामिल है, जिसके बाद एजेंसी ने उनके घर पर भी छापा मार दिया। इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।